अगर आप पहली बार मेरे चानल पे आये हैं या भी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो दू कंसिडर सब्सक्राइबिंग तो मैं चानल आइकन तो फ्रेंड अभी अमेजॉन पे चल रहा है मौनसून कार्निवल बहुत है इस कार्निवल पे और मैं लेके आए हूं कुछ मौनसून थीम से रिलेटेड होम डेकॉर के आइटम जो चलिए देख लेते हैं पहला आइ आइट कर सकते हैं अपने होम डेकॉर में यह जो अर्टिफिशल प्लॉटेट प्लांट है यह परफेक्ट है इस तरीके के डेकॉर के लिए साइस में बहुत बड़ा नहीं है आप देख सकते हैं हाथ के साइस का ही है पर इसका जो एक रस्टिक लुक आ रहा है विद दे सिम पॉर्पीस 3.99 आइट इस आइट रहा है वाद देख लेते हैं कि अगला प्रोड़क्त मैंने क्या मंगवाय है इस मौंसून कार्निवल से अगला प्रोड़क्त है ट्री लैंब बोंजाइ लाइट विछ तरिशिक लाइट पर्ल्स मौंसून इस एक्वेलें तो रुमांटि weather को accentuate करने के लिए आपको चाहिए some kind of diffuse lightings यह diffuse lightings आपको एक बहुत ही romantic or soothing सा effect देता है उसके लिए I think this is a really good solution बहुत ही सुन्दर देखने में है a tree lamp effect देता है along with beautiful light pulse तो यह इस तरीके का इसका stand है stand में आप देख सकते हैं पीछे battery operated भी है यहां यहां पर आपका stand आजाता है and there is a on-off switch यहां पर आपका USB cable attached हो जाता है तो इसमें dual तरीके से आप इसको चला सकते हैं with a USB cable and as well as with a double A batteries इसे भी आप इसको power कर सकते हैं I generally prefer such kind of solution जिसमें दोनों option हो battery as well as a USB port इस tree को हमें stand पे fix कर देना है and then you can light it up as per your requirement आप इसमें battery डाल सकते हैं as well as USB port से भी आप इसको जला सकते हैं तो इसको light up करने के बाद इसका जो लुक आ रहा था बहुत ही अच्छा रहा था बहुत सूधिंग कामिंग और रोमांटिक सा एक लुक दे रहा था ये and I really liked it इसका जो प्राइस है Amazon पे करेंटली वो है रुपीज 9.99 और I feel it is a really good buy if you are looking for some kind of beautiful lightings for your corner or for your table as well तो I found it really good you can definitely order such kind of product if you like तो चली friends देख लेते हैं कि अगला product मेंने क्या order किया है अगला product पी related to home decor है और काफी अच्छी packaging में आया था and there was no damage to the product as it is a delicate product ये resin show piece है set of three में आता है ये finishing काफी अच्छी है इस product की और आप देख सकते हैं बहुत बड़ा नहीं है ये 9.5 x 6 x 12.5 cm की इसके dimensions है poly resin का ये बना हुआ है and finishing आप देख सकते हैं काफी अच्छा है मुझे ये product personally काफी अच्छा लगा है quality of the product is quite good मुझे इसकी finishing and quality काफी अच्छी लगी है और किसी भी space को specially shelf को या फिर आप table accent की तरह अगर इसको use करते हैं तो उसके लिए ये बहुत ही अच्छा है इसको आप अलग अलग तरीके से style कर सकते हैं अपने home decor के लिए living room में या फिर bedroom में and currently जो इसका price है amazon पे वो है rupees 5.99 I found it really good product and you can definitely go for it next to decor piece मैंने order किया है वो है painting किसी भी theme को complete करने के लिए और किसी भी wall को liven up करने के लिए paintings are the perfect solution किसी भी theme से related आप painting मंगवाईए तो उस theme में चार चांद लग जाते हैं मैंने भी मंगवाया है इस तरीके के paintings set of two में ये मैंने मंगवाया है और इसका जो size है वो 13 by 17 inches है synthetic wood frame पर ये बना हुआ है और इसके साथ आपको कोई glass covering नहीं मिलेगी पर description में लिखा हुआ है कि non fading quality है तो इसी लिए I went for it इससे पहली भी मैंने इस तरीके के without glass paintings मंगवाये थे and they turned out quite good इसकी quality भी मुझे काफी अची लगी है इसके पीछे आपको hooks भी मिल जाते हैं और आप इसको wall पे hang भी कर सकते हैं और किसी भी shelf में रख भी सकते हैं both ways it is going to look really beautiful इसका जो price Amazon पे वो है Rs. 1200 1200 आप में आपको ये set of two मिलेगा जो इसकी company का नाम है वो है Mantra store और इसमें आपको और भी बहुत सारे colorful paintings मिल जाएंगे similar price range में and I found it really good and big thumbs up from my end So friends जो अगला product मैंने इस Monsoon Carnival से मंगवाया है वो है related to storage जिसकी हर घर में बहुत जरूरत होती है ये है IKEA Leonard drawer unit इसका जो size है वो 34 by 30 by 56 cm का है metal का ये मिलता है आप देख सकते हैं काफी अच्छी packaging में ये आया था इसके जो metal के elements हैं वो polyester powder coated है तो finishing काफी अच्छी है IKEA है तो quality is good to be expected और इसके साथ आपको सारे जो इसके requirements है for installation वो मिलता है along with a installation guide इस तरीके का आपको एक paper मिल जाता है जिसमें सारा आपको installation related description मिल जाएगा सारे parts आपको इस box में मिल जाएंगे along with screws, nuts, everything और installation तुक around 15 minutes एक बार अगर आपको समझ आजा जाए कि इंस्टॉल कैसे करना है तो it is quite easy बहुत जल्दी इंस्टॉल हो जाता है और मैंने आगे वीडियो में दिखाय डिस्क्राइब भी किया है कि मैंने इसको कैसे इंस्टॉल किया है तो please keep watching the whole video तो चलिए assemble कर लेते हैं इस drawer unit को इस तरीके से मैंने पहले spread out कर दिया है सारे इसके अलग-अलग units और इसके बाद हम इसको start करते हैं install करना तो सबसे पहले हम लेंगे इसके side panels ये दो हैं इसके side panels और इसके साथ bottom में इस तरीके के दो जो rods है connecting rods उसको connect कर देना है एक screw से ये procedure हमें दोनों तरफ follow करना है for both the side panels देखिए अब मैं second वाला panel भी इस तरीके से connect कर दूंगी with the help of screws देखिए इस तरीके से मैंने एक bottom rod को connect कर दिया है इसी तरीके से आपको उपर वाले end पे भी screws के help से इसको connect कर देना है now we will take the top panel top का जो cover है वो इस तरीके का होगा square shape का और इसको भी हमें fit कर देना है with the help of screws next हमें connect करना है back में ये cross ये भी connect होगा with the help of four screws और back side पे आपको holes मिलेंगे जिसमें आपको align करके इसको fix कर देना है now bottom side पे हम connect करेंगे दो wheels आप देख सकते हैं कि आपको इसके साथ मिलेंगे दो set of wheels जो की back side में connect होगा और आपको इसके related holes भी मिल जाएगा instruction manual में clearly आपको ये देखने को मिल जाएगा इसको बस fix कर देना है और ये आपका जो frame है basic वो ready हो गया है अब हम इसके drawer units ready करेंगे तो हमें ये जो metal का drawer unit है इसको fold करना है lines के along देखिए इस तरीके से दोनों side से हमें इसे fold कर देना है next हमें इस drawer unit के back and front portion को join करना है with the help of plastic screws जो आपको provided रहेंगे तो इस तरीके से आप देखिए ये join करके align करना है on the holes and then जो इसके साथ आपको plastic के screws मिलेंगे उनको in holes में align करके press कर देना है and then it is so easy ये इस तरीके से fix हो जाएगा दोनों तरफ आपको इस तरीके के four screws attach करने है on the sides and at the bottom तो आपका जो drawer है वो ready हो जाएगा बस आपका drawer ready हो गया है इसको आपको slide कर देना है जो frame हमने ready किया था पहले उसमें और आपका जो drawer unit है वो सारा assemble इसी तरीके से आपको कर लेना है assemble का होने के बाद कुछ इस तरीके का look आता है this is quite useful I found it quite useful for use in kitchen as well as चोटी मोटी knick-knack items, office के items या फिर study table के नीचे अगर आपको रखना है उसके लिए काफी useful है since it is perforated तो आप इसमें आलू-प्यास वगेरा की ताइप की चीजे भी रख सकते हैं which do not need to be stored in covered containers तो मुझे इस रिस्पेक्ट में भी काफी useful लगा है इसका जो price है Amazon पे वो है rupees 2090 अगर आप directly IKEA से बाई करते हैं तो यह आपको सस्ते में मिल जाएगा but through Amazon it becomes a little more pricey because they are transporting it to your preferred location so again a very useful product and a big thumbs up from my end तो friends इसी के साथ मैं आज का वीडियो यहीं पे खतम करती हूँ I do hope आपको सारे जो monsoon carnival के मैंने items दिखाये हैं home decor और storage से related वो अच्छे लगे हो वीडियो में अगर आपको कुछ भी अच्छा लगा हो तो don't forget to press the like button and do subscribe to my channel if you are new to my channel तो friends मिलते हैं अब अपने नेक्स वीडियो में till then take care stay safe and stay happy bye bye